इस वीडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते है जिनके पास शक्ति प्रशिक्षन का बहुत कम या कोई पूर्व अनुभव नहीं है वे प्रोटीन व्यायाम के बाद संभावित एनाबॉलिक प्रतिक्रिया उत्पन करने के लिए प्लाजमा और इंटमस्किलर लिूसीन को काफी बढ़ाता है कार्ब्स इंसुलिन के माध्य से अंतरकोशिक ये सिग्नलिंग की सुविधा प्रदान करते हैं और मांस्पेशियों की कोशिकाओं की उर्जा स्थिति को बढ़ाते हैं कार्ब्स अधिक अनुकूल शुद्ध मांस्पेशी प्रोटीन संतुलन के लिए पोशक तत्वों का अनुकूलन करते हैं पूरक 100% प पाइदों के बारे में 1. मांस्पेशियों को बढ़ाने और उर्जा बनाय रखने में मदद करता है युवा अप्रशिक्षित व्यक्तियों में मांस्पेशियों के लाब को अधिक्तम करने के लिए मठ्था और कार्ब का सेवन अधिक फायदे मंद है कार्ब का सेवन बन सकती हैं. प्रोटीन और काबो हाइडरेट के सही संतुलंग के बिना आप कठिन प्रशिक्षन सत्र के बाद दर्द और ठकावट महसूस करेंगे. लंबे समय तक व्यायाम के दौरान मानस्पेशियों के संकुचन के लिए इस्थ्थम ग्लाइकोजन भंडार एक आवश्चिक सब्स्ट्रेट हैं. 2. मानस्पेशियों में प्रोटीन की तूटने को कम करता है व्यायाम और प्रोटीन अनुपूरण के लिए कंकाल की मानस्पेशियों की प्रतिक्रियाएं प्रशिक्षित और अप्रशिक्षित व्यक्तियों के बीच भिन होती है अध्याइनों से पता चला है कि कार्ब्स और वे प्रोटीन का जमाव cellular hydration और glycogen पुनरसंशलेशन को बढ़ाता है और अकेले वे प्रोटीन लेने की तुलना में सकारात्मक प्रोटीन संतुलन को बढ़ावा देता है अन्य प्रोटीन स्रोतों की तुलना में वे प्रोटीन की जैव उपलब्धता अधिक होती है जोड़ा गया एंजाइम मिश्रन पाचन शक्ती में सुधार करता है और पोशक तत्वों के अवशोशन को अनुकूलित करता है 3. मानस्पेशियों को बनाए रखने में मदद करता है मठा अनुपूरण एक फाइदिमंद विकल्प हो सकता है इसमें एक अनुकूल अमीनो एसिट प्रोफाइल है जो बढ़े हुए कंकाल मानस्पेशी प्रोटीन संचलेशन को बढ़ावा देने में मदद करती है वे में मौजूद आवश्यक अमीनो एसिट मानस्पेशियों की ख्षती को कम करने में मदद करते हैं और डॉम्स की लंबाई और मानस्पेशियों की धकान को कम कर सकते हैं 4. प्रशिक्षन की प्रती प्रतिक्रिया को अनुकूलित करता है. मानस्पेशियों को बढ़ाने के लिए लंबे समय तक नियमित प्रशिक्षन की आवश्यक्ता होती है. मठा मांसपेशियों की रिकवरी को समर्थन और तेज करता है, जो अथलेटिक प्रदर्शन को बहतर बनाने की कुंजी है प्रशिक्षन के बाद पूरक का सेवन मांसपेशियों के कारे को बहाल करने में मदद करता है व्यायाम के बाद मांस्पेशियों की मरम्मत में सुधार हो सकता है पूरे शरीर में प्रोटीन का अधिक उत्कृष्ट संतुलन हो सकता है और प्रशिक्षन की गुणवत्ता बढ़ाने का लक्ष रखने वालों के लिए फाय दिमंध हो सकता है पांच, शरीर की ताकत बढ़ाता है मांस्पेशियों की ताकत और आकार बढ़ाने के लिए प्रतिरोध प्रशिक्षन सबसे प्रभावी रण नीती है आहार अनुपूरक विभिन ऊर्जा अवस्थाओं और व्यायाम प्रशिक्षन स्थितियों में शरीर की संरचना में सुधार करता है ये पूरे शरीर में प्रोटीन संचलेशन और शुद्ध प्रोटीन संतुलन में सुधार करता है और प्रोटीन तूटने को कम करता है जिससे मान स्पेशियों की ताकत और हाइपर ट्रॉफी में अधिक महत्वपूर्ण वृद्धी होती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को जरूर लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को और नोटिफिकेशन पर सेट करें